हेलो दोस्तों आज आपको L.I.C. का सबसे फेमस प्लैन जीवन आनंद के बारे में बताएंगे इसका अभी इसको बोला जाता है न्यू जीवन आनंद इसका टेबल नंबर है 815 इसमें होता क्या इसमें सम्तम्मशोड जिसको बोल जाता है इंशोरेंस कवर मिनिम्म में एक लाग और मैकसिम्मम आप जितना मर्जी ले सकते हैं टाइम पिरियड या जिसको टर्म बोला जाता है प्लैन का वो 15 से 35 साल का होता है एज ग्रूप इसमें आते हैं 18 से 50 साल के बंदे इसको ले सकते हैं होता क्या है इसमें इंशोरंस कवर 125% होता है सम में शोर्ड का जितने का आप भीमा करवाते हैं उसका 125% इंशोरंस है और एक्सिडेंटल केस में आपको दिया जाता है डबल इंशोरंस डबल एक्सिडेंटल इंशोरंस इस प्लैन का सबसे बड़ा फीचर ये है कि मैचॉर्टी के बाद भी इस प्लैन का आपको जितने का अपना सम इशोर्ड लिया होता है उतने का रिस्कवर आपको पूरी लाइफ रहता है मैचॉर्टी के बाद भी आपका इंशोरंस है इस प्लैन को लेने का एक टेक्स बेनिफिट ये है कि इसमें जो भी आप प्रीमियम पे कर रहे है वो आपको इंकम टेक्स की 80C section के अंडर exempted है उसकी अलावा इसकी जो मैचॉर्टी बनती है वो भी इंकम टेक्स से exempted है वो 10D section के अंडर उस पे भी आपको कोई भी इंकम टेक्स tax कुछ भी pay नहीं करना पड़ता और इस policy की सबसे बड़ी बात तीन साल policy के चलने के बाद आपको loan और surrender का option भी मिल जाता है अब दोस्तों एक example से हम आपको जीवन अनन्द plan के बारे में समझाएंगे इसमें हम एक इनसान की example लेंगे age group और time period के हिसाब से तो वही हम आपके सामने आपके explain करेंगे मान लीजिए एक 25 साल का व्यक्ति इस plan को लेता है उसमें वो समशोर रखता है पांच लाक रुपे का और उसका policy का time period है 21 साल का 21 साल के लिए उसने new jeven अनन्द plan ले लिया पांच लाक का अब सवाल यह आता है कि उसको क्या मिलेगा अब उस इनसान को क्या मिलेगा मिलने के तीन cases बनते हैं एक बनता है natural death, accidental death और survival सबसे पहले हम बता रहे हैं आपको natural death का case अगर इस case में किसी इनसान की natural death हो जाती है तो उसको मिलता है sum assured का 125% वो हुआ 5 लाक का 125% हुआ 6,25,000 रुपया उसके बाद accidental case में क्या मिलता है accidental case में मिलता है 125% sum assured का वो तो मिलेगा है मिलेगा accidental case में additional मिलता है 5,000,000 रुपया एक और sum assured के बराबर amount एक और अगर किसी ने 10,000,000 का sum assured लिया है तो 10,000,000 का 125% प्लस 10,000,000 रुपया additional accidental case death में थर्ड केस हमारा आजाता है survival का survival के केस में हमें क्या मिलता है जो भी हम पैसे जमा करवा रहे हैं जो भी amount deposit किया है हम LIC के पास उस पे interest bonus जो भी लगना होता है वो सब लगके हमें उसकी maturity मिल जाती है उसकी maturity बनती है 5,000,000 के पिछे ये कम से कम बनती है 10,000,000 पैसेट हजार रुपया प्लस 5,000,000 का insurance हमें पूरी life के लिए available होता है पूरी life उस प्यक्ति का discover चलता रहेगा बाकी contact details आपको दे रहा हूँ मेरा नाम है अतुल बिलावरिया थैंक यू